गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट मैं Princy Tiwari, आपकी हिंदी टीचर। आज आपको हिंदी में पाठ एक समझाने जा रही हूँ, जिसका नाम है प्रार्थना। यह एक कविता है, जिसके कवि डॉक्टर जय कुमार जलज जी हैं। तो आइए इस कविता का हम लय के साथ वाचन करते हैं। आप अनुकरण कीजिएगा और जब मैं इसके अर्थ को समझाऊं तो आप इसके अर्थ को समझिएगा। तन से, मन से और बुद्धि से हम सब बहुत बड़े हों। पर्वत से हो सिर ऊँचा कर सीना तान खड़े हो। कोई कठिन काम हो भारी हम करके दिखला दें। आंधी से हो मुसीबतों को बादल सा बिखरा दें। इन पंक्तियों का संदर्भ क्या होगा? प्रस्तुत पंक्तियाँ जो हैं, हमारी पाठ्य पुस्तक सुगम भारती के पाठ एक प्रार्थना से ली गई हैं। इसके रचयिता या कवि डॉक्टर जय कुमार जलज जी है। इसका प्रसंग प्रस्तुत पंक्तियों में कवि हमें प्रेरणा देते हुए कहते हैं कि हम अपनी बुद्धि और बल का प्रयोग करके जीवन में उत्पन्न मुसीबतों का मुकाबला करें। इसका अर्थ कुछ इस प्रकार है, तन से, मन से और बुद्धि से हम सब बहुत बड़े हों। अर्थात कवि की यह कामना है कि हम सभी तन, मन और विवेक से बड़े हों। पर्वत से हो सिर ऊँचा कर सीना तान खड़े हों। हमारी ऊंचाई पर्वत की तरह हो और हम सिर ऊँचा कर सीना तान कर हर कठिनाई का सामना करें। कोई कठिन काम हो भारी हम करके दिखला दें। कोई भी कठिन काम हम साहस के साथ करके दिखा सकें। आंधी से हो मुसीबतों को बादल सा बिखरा दें। हर आंधी को झेल सकें और मुसीबतों को ऐसे चूर कर दें जैसे आकाश में बादल बिखर जाते हैं। नेक्स्ट है, मुट्ठी में तकदीरें बांधें हंसकर चलने वाले, अंधियारे में किसी दिए की लौ से जलने वाले। प्यासे को देखें तो हम सब सावन से घिर आए, सागर में ही नहीं हथेली गागर में भर जाए। इसका संदर्भ पूर्व अनुसार होगा, जो हमने पहले लिखा वही। इसका प्रसंग कुछ इस प्रकार है। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि ने हमें सबके लिए मार्गदर्शक बनने के लिए आग्रह किया है। इसका अर्थ, मुट्ठी में तकदीरें बांधे हंसकर चलने वाले। हमें अपनी तकदीर खुद बनानी चाहिए। हमें हमेशा प्रसन्न रहना चाहिए। अंधियारे में किसी दिए की लौ से जलने वाले। अंधेरे में जैसे कोई दीपक जलकर अपनी लौ से प्रकाश फैलाता है, वैसे ही हमें अंधियारे को उजाले से भरना चाहिए।
प्यासे को देखें तो हम सब सावन से घिर आए। किसी प्यासे की प्यास बुझाने की क्षमता हम में होनी चाहिए। हम दुनिया को संतुष्ट कर सकें ऐसी क्षमता हमारे अंदर होनी चाहिए। सागर में ही नहीं हथेली गागर में भर जाए। इसका अर्थ यह है कि हम दुनिया को राह दिखाएँ और उसकी हर ज़रूरत को पूरी कर सकें। तीसरा पद्यांश है, थके हुए के लिए हवा की तरह सदैव बहे हम, धरती से हो अपने सुख दुख को चुपचाप सहे हम। उठे हमारा हाथ दीन दुखियों का दुख हरने को, रहे न फुर्सत बैठे आँखों में आँसू भरने को। इसका प्रसंग यह है कि इन पंक्तियों में जो कवि हैं, इन पंक्तियों के सहारे हमें बता रहा है कि हमें कमज़ोर और दीन दुखियों की रक्षा करनी चाहिए। इसका अर्थ इस प्रकार है, थके हुए के लिए हवा की तरह सदैव बहे हम। कवि यह कामना करता है कि हर थके हुए व्यक्ति को हम क्या दें? सुकून दें। धरती से हो अपने सुख दुख को चुपचाप सहे हम। जैसे धरती हर सुख दुख को सहकर हमारे लिए हमारी ज़रूरतों को पूरा करती है, वैसे ही धरती ही की तरह हम लोगों की हर ज़रूरत को पूरा कर सके। उठे हमारा हाथ दीन दुखियों का दुख हरने को, हम स्वयं पर आए सुख दुख को सहन कर सकें। रहे न फुर्सत बैठे आँखों में आँसू भरने को, हमें अपने आँसू पहुँचने की कभी फुर्सत ही ना मिल सके। हम सारा समय दूसरों के दुख को दूर करने में लगा दें और उन्हें आराम पहुँचाने में लगा दें। मतलब परोपकार की भावना हमारे अंदर होनी चाहिए। नेक्स्ट है, माँ इन नन्हे हाथों को बस यह प्रसाद दो अपना, ये उस तक भी पहुँचे जिसको सब कहते हो सपना। अब इन पंक्तियों में जो बच्चे हैं वह प्रार्थना में माँ से आशीर्वाद मांग रहे हैं। कवि कह कवि कहते हैं कि बच्चे माँ से यह आशीष पाना चाहते हैं कि वह उन्हें यह आशीर्वाद दें कि वह हर ऊंचाई को छू सकें जो हर किसी के लिए सपना सा रह जाता है। हम हर तरह से परिपूर्ण हो सकें और हर संभव सॉरी हर असंभव ऊंचाई को छू सकें। ये बच्चों की माँ से प्रार्थना है।
इस सारी कविता का सारांश यह है कि कवि हमें जागरूक बनकर देश की रक्षा करने के लिए कह रहा है। हम अपनी शक्ति और बुद्धि का सदुपयोग करें ताकि जीवन में आने वाली प्रत्येक मुसीबत, प्रत्येक कठिनाई का सामना हम निर्भय होकर कर सकें। हमें किस्मत के सहारे नहीं बैठना चाहिए, बल्कि मेहनत के बल से स्वयं का विकास करना चाहिए और हमें अपने जीवन को दूसरों की सेवा में लगाना चाहिए। हमारे अंदर परोपकार की भावना होनी चाहिए। आई होप आपको ये लेसन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा।